उत्तरप्रदेश के बदायू में पांच बदमाशों ने पुलिस को खुली चुनोती देते हुए बुजुरुक डॉक्टर दमपत्ती के उब बंदक बना कर डकेती की वारदात को अंजाम दिया। अपराधी डॉक्टर दमपत्ती घर से डेर सारा केस, सोना चांदी और समान लूट कर फरार हो गये। अपराधियों ने इस दोरान डॉक्टर दमपत्ती को टेप से बान दिया था और तमंचे के बल पर घर का पूरा समान खोज लिया और 20-25 मिनिट में ही घटना को अंजाम द अंजाना शेत्र लाबेला चोक जो शहर का सबसे वेस्ततम चौरा हमाना जाता है। इसके पास इस्ति डॉक्टर एस एन गोविल की कोठी में पांच हत्यार बंद बदमाश शाम साथ बजे घुसकर डखेती के वारदात को अंजाम थे। डॉक्टर मिर्दला गोविल ने पुलिस की नीन हुरा दी है। पांच लोग थे। इनके पास तमंजे थे। और उन्हों ने हमारे तमंजे दाल लिये। और अलमारियां तोड़ने की बहुत कोशिश करिए। अलमारियां से तोड़ के मुष्टि से चाइच तीस-चालिस हजा रुक्टे होंगे। धिके खचके। अब बाती सामान में ने देखा नहीं है। इस साम को साथ बजय की रजना है। तोड़नों के हातों में टेप बांदिया था और बस यह कह रहे थे कि अगर आपने सुझी करी तो उन डाक्टर को बोली माज देंगे। और इनके नहावे तमंज चातान लिया। कितनी उमर के होंगे। उमर मेरे खाल से 25 से लेके 35 के बीच के वहीं इस घटना के जनकारी होने पर सदर कोतवाली पूलिस और पिसिटी अमित्पिसोर शिर्वास्तर मोके पर पहुंच गए। अब थाना कोतवाली के अंतरगत लावेला चौक और शेटका के पीच जोगीपूरा के पास ड़क्टर गोविल का आवास हैं ड़क्टर साव अपनी पत्नी के साथ यहां रहते हैं और आज सान को कुछ वदम को फीजांच की जा रहे हैं नफसर पहरीर प्राप्ट करके इस पर मुखदमा लिखा जा रहा है तथा अग्रिम करवाई तकाल प्रावन कर दी गहीं है